खुद का घर खरीदने का सपना हम सभी देखते हैं, लेकिन हाई रियल एस्टेट प्राइसेस के कारण हमें इस सपने को पूरा करने के लिए होम लोन लेना पड़ता है और बड़े लोन्स के साथ आती है एस्ट्रोनॉमिकल इंटरेस्ट कॉस्ट्स। लेकिन होम लोन को InterestFree बनाने का एक तरीका है। जी हाँ, ये पॉसिबल है और हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि ऐसा किस तरह किया जाता है। इससे पहले कि हम इस बात पर आगे डिस्कस करें, एक क्विक रिमाइंडर, अगर आप इस तरह के और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब बटन पर ज़रूर क्लिक करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन हिट करना न भूलें। ऑलमोस्ट सभी बैंक्स और housing finance companies EMI amount को हाईलाइट करके आपको विश्वास दिलाती हैं कि आप अपने सपनों का घर अफोर्ड कर सकते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि होम लोन्स की कॉस्ट काफ़ी बड़ी होती है। ज़्यादातर केसेस में टोटल इंटरेस्ट अमाउंट जो आप पे करेंगे वो लोन अमाउंट से कहीं ज़्यादा होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप 40 लाख रुपए का होम लोन 20 साल के लिए 9% इंटरेस्ट रेट पर लेते हैं तो आपकी मंथली ईएमआई पैंतीस हज़ार नौ सौ नवासी होगी। अब अगर आप इस ईएमआई को 20 साल तक पे करते रहते हैं तो आप टोटल छियासी लाख सैंतीस हज़ार रुपये पे करेंगे। ये एक्स्ट्रा छियालीस लाख सैंतीस हज़ार रुपये इंटरेस्ट है जो आपको पे करना पड़ेगा। एक मिनट के लिए इस बारे में सोचिए, आपने जितना लोन लिया आप उस अमाउंट से ज़्यादा इंटरेस्ट पे करेंगे। सैडली इस इंटरेस्ट से छुटकारा पाने का कोई रास्ता नहीं है क्योंकि लोन सिस्टम ऐसे ही काम करता है। तो क्या इसका मतलब यह है कि जब तक आपके पास पूरा अमाउंट ना हो तब तक घर नहीं खरीदना चाहिए? अगर आप ऐसा कर सकते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन हम में से ज़्यादातर लोगों के लिए ये वायबल ऑप्शन नहीं है। सॉल्यूशन ये है कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करके जो अमाउंट आप एज इंटरेस्ट पे करेंगे उसको रिकवर करें। अपने होम लोन अमाउंट के 0.16% की इक्विटी म्यूचुअल फंड में एसआईपी शुरू करके आप इंटरेस्ट अमाउंट को रिकवर कर सकते हैं। चलिए ऊपर बताए गए एग्जाम्पल के साथ कंटिन्यू करते हैं। अगर आप 6,400 रुपये जो लोन अमाउंट का 0.16% है उसकी मंथली एसआईपी शुरू करते हैं और आपको 12% का एवरेज एनुअल रिटर्न मिलता है तो 20 साल के एंड में आपकी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू तिरसठ लाख इकतीस हज़ार रुपये होगी। इस कॉर्पस से अगर आप अपना इन्वेस्ट किया हुआ अमाउंट जो कि पंद्रह लाख छत्तीस हज़ार रुपये है डिडक्ट करते हैं तो भी आपके पास सैंतालीस लाख पचानवे हज़ार रुपये होंगे जो पे किए जाने वाले इंटरेस्ट को कवर करने के लिए काफ़ी होगा। ये कैलकुलेशन हर लोन अमाउंट के लिए होल्ड करती है। अगर आपने अपने सपनों के घर को खरीदने के लिए लोन लिया है या लेने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपको इंटरेस्ट कॉस्ट पे करनी होगी, लेकिन आप एक छोटी सी एसआईपी शुरू करके पूरे अमाउंट को आसानी से रिकवर कर सकते हैं। लेकिन ये रियलिटी में तभी होगा अगर आप उस अमाउंट को इन्वेस्ट करते रहेंगे और थोड़ा पेशेंस दिखाएंगे। इसके साथ ही हम अपने वीडियो के अंत में आ गए हैं।
अपने होम लोन्स को InterestFree करने के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं? अगर आप टॉप म्यूचुअल फंड के zero percent commission direct plans में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करें और ET Money app download करें। और हाँ, अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना न भूलें।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.